आयुर्वेद समाधान में आपका स्वागत है दोस्तो आप लोग हमारे चैनल आज ही सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए दोस्तो हम जो नुसके आपको बताते हैं वो वेद्यों की राय के मताविक होते हैं इसलिए आप लोग हमारे चैनल को आज ही सब दोस्तो अगर सबसे पहले नॉटिफिकेशन प्राप्त करना चाहते हैं हमारे वीडियो को सबसे पहले आप देखना चाहते हैं तो जो वेल आइकन है उसको प्रेस कर लें तो नॉटिफिकेशन आपको घरवेटे मिल जाएगा दोस्तो इस्तरी हो या पुरुष हर कोई यंग प्रेश और खुब सुरत दिखना चाहता है किसी कारण उनकी तवचा पर जुर्यां पड़ गई है या उनकी तवचा थोड़ी सी सुस्त है तो वो महंगे प्रड़क्ट का इस्तमाल करके अपनी तवचा में सुधार लाने की कोशिश करते हैं लेकिन चेहरे की असली और दूर करने के उपायों के बारे में चर्चा करेंगे यदि आप अपनी जीवन शैली में थोड़ा बदलाव लेकर आते हैं तो आप इन मुसीवतों से छुटकारा प्राप्त कर सकते हैं दूस्तों आखों के नीचे जो डार्क सरकल होते हैं वो उनके बहुत सारे कारण हो और गरवावस्था के दौरान ऐसे डार्क सरकल हो जाते हैं अब आपके डार्क सरकल को दूर करने के हम जो घरेलू उपाय बता रहे हैं आप नोट कर लीजिए सबसे पहले हम बादाम के तेल के जरीए डार्क सरकल कम कर सकते हैं क्योंकि इसमें बिटामिन E होता है जो आखो के डार्क सरकल को कम करने में मदद करता है बादाम तेल आखों की नाजुक तवचा के लिए बेहतर होता है इसका इसका इस्तिमाल रात को सोने से पहले करना चीए रात भर इसे लगा रहने दें सुबह अपना चेहरा साफ कर लें धोलें दोस्तो दूसरा नुस्खा है नारि टमाटर के जरी आप डार्क सरकल को मिटा सकते हैं ये नैचरल तरीके से आँखों के काले घेरो को खत्म करता है इसके साथ ही आपकी जो तुचा है वो भी कौमल बनी रहती है नमर चार नीवू के इस्तिमाल से आप अपने डार्क सरकल को हटा सकते हैं नीवू में बिटामि अलोवेरा आप इस्तिमाल कर सकते हैं डार्क सर्कल दूर करने के लिए आप एलोवेरा का भी इस्तिमाल कर सकते हैं एलोवेरा को आँखों के नीचे रगणने से डार्क सर्कल नस्ट हो जाते हैं नमर 6 आलू के प्रयोग से भी आप डार्क सर्कल कम कर सकते हैं आलू का प्रयोग डार्क सर्कल दूर करने के लिए रामबाण माना जाता है आलू के रस में निगू के रस की कुछ बूंदें मिलाएं इस मिश्टन को रूई की साहता से आँखों के नीचे लगाएं आपके काले गहरे समाप्त हो जाएंगे नमर 7 ग्रीन टी बैक का इस्तिमाल करके भी आप अपने डार्क सर्कल्स को हटा सकते हैं ग्रीन टी का आप इस्तिमाल कैसे करेंगे आप देख लीजिए दो ग्रीन टी बैक लेकर आप आधा कप पानी में उबालें पर इसे ठंड़ा करने के यो प्यूक किया जाता है कच्छे दूद को ठंडा होने के लिए रख दें इसके बाद कॉटन की साहिता से दूद को आखों के नीचे लगाए ये प्रक्रिया दिन में दो बार करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके डार्क सरकल्स उडंचू हो गए हैं संत्रे के छिलके के द खतम कर सकते हैं वो कैसे करेंगे पुदीना आखों को ठंडग देता है पुदीने को पीस कर इसमें थोड़ा सर नीवू का रस मिक्स करें अब 15 मिनिट के लिए इसे अपनी आखों पर लगाए फिर इसे साफ कर दें कुछी दिनों में आप देखेंगे कि आपको फर्क लग जाएगा दोस्तो आईरवेद समाधान जीवन जीने की एक पद्दती है जिसमें बताए गए इन उसके वैद्यों की रायते मुताविक होते हैं जीवन को नीरोग बनाने के लिए सब्सक्राइब लाइक और शेयर कीजिया आईरवेद समाधान क्योंकि आईरवेद